Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes channel. आज जो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है बहुत ही टेस्टी, चटपटी, करारी और एकदम कुरकुरी, और हमने इसे बहुत ही कम ऑयल में बनाया है, साथ ही काफ़ी हेल्दी भी है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई रखेंगे गैस पर। इसमें हम डालेंगे डेढ़ कप पानी। आप कोई भी मेजरिंग कप ले सकते हैं या फिर आप घर का कोई भी एक कप भी ले सकते हैं। इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच नमक, साथ ही डालेंगे एक बड़ा चम्मच शेज़वान चटनी। अगर आपके पास शेज़वान चटनी नहीं है तो आप इसमें पिज़्ज़ा पास्ता सॉस डाल सकते हैं। और पानी में उबाल आ चुका है तो अब हम इसमें डाल देंगे एक कप बारीक सूजी। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो आप उसे ग्राइंडर जार में पीस भी सकते हैं। और अब हम इसे साथ साथ मिक्स करते जाएंगे और साथ साथ सूजी डालते जाएंगे। और सूजी बहुत जल्दी सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेती है। और देखिए ये काफ़ी एकदम से ड्राई हो चुका है, सारा पानी सूजी ने एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हम इसे ढक कर रख देंगे तकरीबन पाँच मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से थोड़ा सा ठंडा भी हो जाएगा और जो सूजी है ये पानी अच्छे से सेट हो जाएगा, यानी सारी सूजी अच्छे से थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी। पाँच मिनट बाद हम इसका ये ढक्कन हटा देंगे और ये जो सारा मिक्सचर है हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज ना डालें, यहाँ पर स्किप कर सकते हैं। दो बड़े चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे और साथ ही इसमें दो मीडियम साइज़ के आलू जिसे हमने ग्रेट कर लिए हैं डाल देंगे। और इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच चावल का आटा। चावल के आटा इसको बहुत ही क्रिस्पी बनाएगा, साथ ही एक अच्छी सी बाइंडिंग भी दे देगा। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप इसमें पोहा जो होता है ना, जो चिवड़ा जिसे बोलते हैं, उसे भी आप पीस कर डाल सकते हैं। साथ ही इसमें कॉर्नफ्लावर भी आप डाल सकते हैं या मैदा डाल सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप इसमें डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच हरा धनिया बारीक कटा हुआ, साथ ही डालेंगे एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स। और अब हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यानी हम इसे आटा मल लेंगे। हम इसका जैसा हम नॉर्मली अपने घरों में आटा मलते हैं ना, बिल्कुल ऐसे ही हमें इसे मलना है। और ये बिल्कुल नॉर्मल आटा लग के तैयार होता है, ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है और ना ज़्यादा टाइट होगा। अगर आपको सॉफ्ट लगे तो आप इसमें थोड़ा सा चावल का आटा और डाल सकते हैं, ताकि ये अच्छा सा मतलब नॉर्मल आटे की तरह हमें इसे तैयार करना है। और ये देखिए हमने इसका नॉर्मल आटा लगा के तैयार कर लिया है। और अब हमने हमने यहाँ पर ली है एक ट्रे और इसके ऊपर मैंने फॉइल पेपर लगा दिया है। आप कोई स्टील की प्लेट में भी इसे सेट कर सकते हैं। इसे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे अच्छे से और अब हम इसके ऊपर ये सूजी का मिक्सचर डाल देंगे और इसे अच्छे से फ्लैट कर लेंगे, यानी इसे अच्छे से फैला लेंगे।
तो ये देखिए, हमने सारा इस पर अच्छे से फैला लिया है और अब हम इसके ऊपर थोड़े से तिल डाल रहे हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आप ना चाहें तो आप ना भी डालें। और इसे इसके ऊपर हमने डाल के और इसे हल्के से स्पैचुला से हम हल्का हल्का प्रेस कर देंगे ताकि जब हम इसे शैलो फ्राई करेंगे ना तो फिर ये तिल हमारे निकलेंगे नहीं। और अब हम इसे फ्रीज़र में रख देंगे तकरीबन 10 मिनट के लिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और ये जो बचा हुआ मिक्सचर है, इसकी हम छोटी छोटी सी बॉल्स बना लेंगे और इन्हें भी हम तिल से कोट कर लेंगे। ये अलग अलग शेप्स बच्चों को बहुत पसंद आती हैं और ये तिल से कोट करने के बाद जब आप इन्हें शैलो फ्राई करेंगे और अपने गेस्ट को या अपनी फैमिली को सर्व करेंगे ना, तो वो पहचान नहीं पाएंगे कि ये आपने सेवरी डिश बनाई है कि स्वीट डिश है, क्योंकि आजकल ज़्यादातर तिल के लड्डू और तिल की बर्फ़ी वगैरह इस मौसम में बहुत चलती हैं। और जब आप इन्हें ये तिल से बना हुआ स्नैक्स खिलाएंगे तो उन्हें बहुत पसंद आएगा। और 10 मिनट ही हुए हैं और ये हमारा मिक्सचर अच्छे से सेट हो चुका है जो हमने फ्रीज़र में रखा था। आप चाहें तो इसे रूम टेम्परेचर पर भी सेट कर सकते हैं, उसमें इसे सेट होने में तकरीबन 15 से 20 मिनट ही लगेंगे। और अब हम इसे अपनी मनपसंद शेप्स में काट लेंगे। आप चाहें तो स्क्वायर काट सकते हैं या फिर ट्रायंगल काट सकते हैं। मैं आज इन्हें स्टिक्स में काट रही हूँ क्योंकि जो स्टिक्स की जो शेप होती है बच्चों को पकड़ने में और बच्चों को खाने में ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है। ये हमने पूरे मिक्सचर को इस तरह से स्टिक्स में काट लिया है और आप चाहें तो इन्हें स्टोर करके भी रख सकते हैं। आप इन्हें एयर टाइट जार में बंद करिए और फ्रीज़र में रख दीजिए। तकरीबन 10 से 15 दिन तक ये बिल्कुल सही रहते हैं और आपका जब दिल चाहे तब आप इन्हें निकालिए और या फिर आप इन्हें बेक कर सकते हैं या शैलो फ्राई या डीप फ्राई जैसा भी आप चाहें। बेक करने के लिए आप इन्हें 180 डिग्री पर तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए बेक कर सकते हैं और ये बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी बन के तैयार होते हैं। और आज हम इन्हें शैलो फ्राई करने वाले हैं। इसके लिए हमने गैस पर इस पैन रख दिया है। इसमें हम 2 से 3 चम्मच तेल डालेंगे बस। और जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें ये स्टिक्स रख देंगे और हम इन्हें सुनहरी कलर आने तक या फिर आप कह सकते हैं गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे, आप ध्यान रखें। और ये नीचे से सिक गए हैं तो अब हम इन्हें पलट देंगे। ये देखिए बढ़िया, कितना बढ़िया इस पर कलर आ चुका है, बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी हो चुके हैं ये। और हम इन्हें इसी तरह से सब तरफ से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और आप देख सकते हैं कितना कम ऑयल हमने इसमें यूज़ किया है और फिर भी ये बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बन के तैयार होती हैं। ये तैयार हो चुकी हैं, सब तरफ से अच्छा सा कलर आ चुका है। तो अब हम इन्हें टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे और इसी तरह से हम ये सूजी की बॉल्स भी फ्राई कर लेंगे। बहुत ही कम ऑयल में बहुत ही क्रिस्पी और बढ़िया सा नाश्ता बन के तैयार होता है और ये बच्चों को और बड़ों को सबको बहुत पसंद आएगा। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं, शाम की चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं या सुबह नाश्ते में भी खा सकते हैं।
और ये भी बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं सब तरफ से, तो अब हम इसे भी निकाल लेंगे। और लीजिए, हमारा गर्मा गर्म चटपटा और कुरकुरा नाश्ता बनके तैयार है। तो आप इसे अपनी मनपसंद किसी भी चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, ये बहुत ही बढ़िया लगता है। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और INSTAGRAM पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई नई रेसिपीज़ के लिए।